सब्सक्राइब कीजिए thespecialteacher channel को और इस बेल आइकन को दबाएं हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल thespecialteacher में। मैं हूं आपका दोस्त gurvinderpalsharma। दोस्तों, एक चीज़ जिसका आप बड़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे, एक चीज़ जो हमने शुरू की थी वो है कि सर्वे। सर्वे शुरू किया था हमने एक, ठीक है। ये सर्वे शुरू किया गया था हमारी website thespecialteacher.in पर। ये सर्वे शुरू किया गया था ताकि पता चल सके कि REET 2022 मेंस में आप लोगों ने कितना स्कोर किया। आप लोगों में विशेष शिक्षक आ जाते हैं सारे के सारे, चाहे वो किसी भी डिसेबिलिटी में डिप्लोमा करने के बाद बन रहे हों, चाहे आपने एच आई में किया है, चाहे आपने वी आई में किया है, चाहे आपने I D में किया है, चाहे L D, M D, D B, A S D, सारे ही सारे आप सभी पार्टिसिपेंट हैं इस सर्वे के। तो आप लोगों के बारी बारी मैसेज आ रहे थे, आप लोगों की बारी बारी कॉल्स आ रही थी कि हमने सर्वे में एंट्री कर दी, हमसे अब इंतज़ार नहीं हो रहा। बारी बारी आपके मैसेज यही आ रहे थे कि और इंतज़ार मत कराओ, हमें वो पीडीएफ दे दो, हमें वो आंकड़ों की डिटेल्स दे दीजिए। दोस्तों, आप सभी का इंतज़ार आज ख़त्म करते हुए मैं आपके सामने वो सारी की सारी डिटेल्स लेके आया हूँ, जिसके लिए काफ़ी दिनों से आप लोगों से फॉर्म्स में एंट्री करवाई जा रही थी। तो दोस्तों, मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे लेवल वन के विशेष शिक्षकों की, जिन्होंने उस सर्वे में अपनी एंट्रीज़ की हैं, चाहे वो ए एस डी से है, सी पी से है, डी बी से है, H I, V I, M R, किसी भी कैटेगरी से है, उन सारों की डिस्कशन होगी आज की इस पूरी वीडियो में। दोस्तों, अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और फिर इस वीडियो को लाइक कर दें अगर आपको ये दी गई जानकारी अच्छी लग रही है। तो दोस्तों, मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि लेवल वन में टोटल 2342 एंट्रीज़ अभी तक हुई हैं। आप लोगों के बार बार ही मैसेज आने के कारण कि हमें जितना भी डेटा है हमें दिखा दो, हमें दे दो, इसलिए मैं आज की वीडियो बना रहा हूँ, आपके सामने वो डेटा रखूँगा, क्योंकि आप लोग वेट नहीं करना चाहते। तो मैंने भी यही समझा कि जितना भी डेटा अभी इकट्ठा होता है वो आपके साथ शेयर कर दिया जाए। देखा जाए कैंडिडेट्स तो 12,000 के आसपास हैं, लेकिन हमारे पास डेटा 2342 का है। आप लोग यही देखना चाहते थे तो मैं आपके सामने इसी डेटा के साथ आ गया। तो बात करते हैं कि किस कैटेगरी में, किस डिसेबिलिटी के किस प्रोग्राम में कितने कैंडिडेट्स ने एग्ज़ाम दिया, उनका क्या स्कोर रहा, वो सारी चीज़ें देखते हैं आज की इस पूरी वीडियो में। तो लेके जाता हूं मैं उस पीडीएफ पर जो आप लोगों के लिए बनी है और आप लोगों की डिमांड पे बनी है।
दोस्तों, ये है वो पीडीएफ जो आप लोगों के सर्वे में एंट्री करने की बदौलत ही बन पाई है। आप लोगों की वजह से ही मेरे पास ये 56 पेजेस की ये पीडीएफ उपलब्ध है। आप लोगों की सारी डिटेल्स इसके अंदर है। तो बारी बारी डिस्कशन करते हैं कौन सी कैटेगरी में कितने कैंडिडेट का क्या क्या स्कोर रहा है, वो सारी चीज़ें जानते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले अपने बात करते हैं एएसडी कैटेगरी की। एएसडी में अगर बात करें टोटल पार्टिसिपेंट कितने हैं, तो टोटल दोस्तों एएसडी के अंदर इस सर्वे में एंट्री करने वाले 21 ही लोग थे। ठीक है, 21 लोग थे एंट्री करने वाले। इसमें ईडब्ल्यूएस के दो कैंडिडेट हैं तो इनका स्कोर आप देख पाएंगे 85 और 90 क्वेश्चन सही किए हैं उन्होंने। उसके बाद बात करते हैं जनरल कैटेगरी की, इसमें 78 और 100 स्कोर है, इसके भी दो कैंडिडेट्स हैं। बात करते हैं एमबीसी में, एमबीसी में दो हैं, 85 और 90 स्कोर किया है इन्होंने। बात करते हैं ओबीसी की, ओबीसी के कैंडिडेट हर एक कैटेगरी में ज़्यादा हैं, चाहे वो एच I V I चाहे एम आर कोई भी हो। ओबीसी में यहाँ पे 11 कैंडिडेट्स हैं। ठीक है, टोटल 11 स्टूडेंट्स हैं जो एम बी सी, ओ बी सी के हैं। मिनिमम स्कोर 72 है यहाँ पे और मैक्सिमम स्कोर जो इन्होंने सही किया वो 100 मार्क्स भी है। ये बात हो रही है एएसडी की। एससी के दो कैंडिडेट्स हैं जिनका मिनिमम 72 और मैक्सिमम 80 है। और बात करते हैं एसटी की, एसटी की में एक ने अपना स्कोर बताया है 58 और सेकंड ने अपना स्कोर बताया है 100। तो दोस्तों ये एएसडी की बात कंप्लीट हो चुकी है कि एएसडी में कितने कैंडिडेट्स ने इस सर्वे में पार्टिसिपेट किया है। अब ये अलग बात है कि एएसडी वालों को किस कैटेगरी में शामिल किया जाएगा, एमआर में उन्हें लेंगे नहीं लेंगे, ये बात की बात है। अब आगे अपने बात करते हैं एएसडी के बाद सीपी की। सीपी की अगर कुल कैंडिडेट्स की बात करें तो जिन्होंने सर्वे में पार्टिसिपेट किया वो 15 कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने अपने सर्वे में एंट्री की है, जिसमें एक बंदा ईडब्ल्यूएस का है, 4 जनरल कैटेगरी के हैं, 5 एमबीसी के हैं और 5 ही ओबीसी कैटेगरी के हैं। अगर इनके बारे में देखा जाए इनका स्कोर क्या है, इनका स्कोर ईडब्ल्यूएस के जो कैटेगरी का स्टूडेंट है राजेंद्र शर्मा, उसके 79 क्वेश्चन सही हो रहे हैं। और अगर बात करें जनरल कैटेगरी की मधु ठाकुर की, उसके 50 सही हो रहे हैं, 50 मिनिमम स्कोर है और इसमें जनरल कैटेगरी का मैक्सिमम स्कोर 93 है। फिर बात करते हैं एमबीसी कैटेगरी में सुखवीर नाम से स्टूडेंट हैं, उनके 55 सही हो रहे हैं। और अगर बात करते हैं रविराज तंवर की तो उनके 90 सही हो रहे हैं। ये मिनिमम और मैक्सिमम का आप देख पा रहे हैं।
और उसके बाद करते हैं ओबीसी कैटेगरी। ओबीसी में 50 सही हो रहे हैं बलवीर, बलवीर के और 89 सही हो रहे हैं अमित सिंह के। ये हमने बात कर ली। इसके बाद सीपी की बात हो चुकी है। अब सीपी के बाद जाएंगे डीबी की। A S D, C P, D F D, M D, ये सारी ऐसी कैटेगरीज हैं जिनकी जो बोर्ड वैकेंसी निकालता है कोई बात नहीं करता। वहाँ पे सिर्फ एच आई, वी आई और एम आर लिखा जाता है। इनको कहाँ ज्वाइनिंग मिलेगी, कैसे होगा, ये अलग मैटर है, इस पे भी डिस्कशन करेंगे। तो बात करते हैं डीबी की। डीबी के कुल अगर कैंडिडेट्स बात करें तो चार ही कैंडिडेट्स हैं, दो ओबीसी के हैं, दो ही एससी के हैं। ओबीसी का जो मिनिमम स्कोर 90 मार्क्स इन्होंने स्कोर किया है, 90 क्वेश्चन इनके सही हैं और जो मैक्सिमम है 92 क्वेश्चन सही करने वाला नंदलाल वैष्णव है और राहुल चौहान के 85 हैं जो कि एससी कैटेगरी से हैं और अमित के 88 हैं जो कि वो भी एससी कैटेगरी से हैं। तो ये सारे जो 88, 85, 90 बोल रहा हूँ, ये नंबर ऑफ क्वेश्चंस पूछे गए थे कि आपके कितने सही हैं। अब बात करते हैं मेन वैकेंसी में जो मेन डेटा है वो एच आई, वी आई और एम आर या I D का है, क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट्स भी यहाँ पे ज़्यादा हैं और स्कोर भी इनका धुरंधर आया हुआ है। तो सबसे पहले बात करते हैं एच आई के कुल आंकड़ों की। तो अगर बात करें एच आई, एच आई में अगर कुल आंकड़ों की बात करें तो एच आई के टोटल 875 लोगों ने पार्टिसिपेट किया है। 875 कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने पार्टिसिपेट किया है और इसमें से 119 ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के हैं, जनरल के 60 हैं, ई डब्ल्यू एस के 119 हैं, जनरल के 60 हैं और उसके बाद करें एम बी सी के 86 हैं, देन ओ बी सी के मैक्सिमम 494, देन पी डब्ल्यू डी के दो कैंडिडेट्स, उसके बाद एस सी के 67 कैंडिडेट्स हैं और एस टी के 47 के आसपास कैंडिडेट्स हैं। ये सारे कैंडिडेट्स हैं एच आई के जिन्होंने इस सर्वे में पार्टिसिपेट किया है। आप लोगों को इस सर्वे की पीडीएफ भी मिल जाएगी, वो पीडीएफ आपको हमारी वेबसाइट में मिलेगी जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर पाएंगे। आप इसे हमारे टेलीग्राम के ग्रुप से भी देख पाएंगे, जिसके लिए डिस्क्रिप्शन में आपको जो टेलीग्राम का लिंक मिलेगा उसे ज्वाइन करना होगा। तो देखते हैं कि क्या स्कोर आया है इनका। सबसे पहले ई डब्ल्यू एस की बात करें, 50 मिनिमम मार्क्स हैं पल्लवी कुमारी के, उसके बाद 58, ऐसे ये 50 से लेके ई डब्ल्यू एस में कैटेगरी में जो मैक्सिमम स्कोर वो पहुंच जाता है। इस एच आई में मैक्सिमम स्कोर जाता है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का 95 तक पहुंच गया है। उसके बाद आगे देखते हैं, इसका जो लास्ट स्कोर है वो 146 इन्होंने लिखा है। अब इसमें ये कन्फ्यूज़न की बात है कि 146 इन्होंने क्वेश्चन सही करे हैं या 146 इनका स्कोर आया है, या 146 ये ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने लास्ट टाइम सर्वे में 150 में 150 लगाए थे।
तो ये चीज़ें थोड़ी सी कन्फ्यूज़न वाली हैं, लेकिन जो मैक्सिमम आप स्कोर देख पा रहे होंगे कैंडिडेट्स का 85 से ऊपर काफ़ी कैंडिडेट्स हैं, 80 से ऊपर भी काफ़ी कैंडिडेट्स हैं। 80 से ऊपर काफ़ी कैंडिडेट्स आपको देखने को मिलेंगे ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर, चाहे 80 स्कोर हो, 81 हो, 82 हो, एक एक नंबर पे आपको 10-10 कैंडिडेट्स देखने को मिल रहे हैं। 85, 87, 88, 89, 90 के काफ़ी, 91 के काफ़ी स्टूडेंट्स हैं, 95 के काफ़ी स्टूडेंट्स हैं और 98 क्वेश्चंस वाले भी काफ़ी स्टूडेंट्स हैं। और जो ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो देख रहे हैं कि हमारे 60 के आसपास क्वेश्चन सही हो रहे हैं, जो कह रहे हैं कि हमारे 60 सही हो रहे हैं, हमारे 56 सही हो रहे हैं, हम 70 के आसपास हैं और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से हैं, तो दोस्तों तो आपको ये थोड़ा देखना होगा कि आपसे ऊपर 90 वाले कितने हैं, 80 वाले कितने हैं, तो ये आपकी जो कट ऑफ है जो आपके सिलेक्शन को प्रभावित करेंगे। ये बात हो गई ई डब्ल्यू एस कैटेगरी। उसके बाद हम बात करेंगे जनरल कैटेगरी की। जनरल कैटेगरी में 60 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने एच आई में अपना सर्वे किया है। और जनरल कैटेगरी का अगर मैं मिनिमम स्कोर देखूं तो 45 है, उसके बाद 48, 50, 51। और अगर बात करें जनरल कैटेगरी में मैक्सिमम स्कोर की एच आई में, तो ये स्कोर थोड़ा आपके सामने आने वाला है। जनरल कैटेगरी में जो मैक्सिमम स्कोर है 142 बताया है कैंडिडेट ने, जिसका नाम है अभिषेक, जो अपने आप को चूरू से बताता है। और उससे पहले 142 सोनू शर्मा फीमेल बताते हैं अपने आप को और भीलवाड़ा से हैं। ऐसे जो जनरल का स्कोर देखें तो इसका भी 80 से अबव, 85 से अबव, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं। तो दोस्तों जनरल में आप एच आई में देख रहे हैं कि 60 भी स्कोर है, 70 भी है, 75 भी है, 78, 80 भी है। तो जनरल वाली सीटें तो अनरिजर्व्ड होती हैं, वो एक फिक्स नहीं है कि आप सामान्य श्रेणी के हैं तो आप उसमें जाएंगे। ओबीसी वाला अगर ज़्यादा स्कोर करेगा, एससी वाला ज़्यादा स्कोर करेगा तो आपकी सीट वो ले सकता है, इसलिए इसकी कट ऑफ, जनरल की कट ऑफ ज़्यादा ही जाएगी। अब बात करते हैं जनरल के बाद एमबीसी की। एमबीसी की टोटल एचआई में 86 कैंडिडेट्स हैं, जिनका मिनिमम स्कोर अगर आप देखें तो 60 है। 60 से शुरू होके इसका स्कोर मैक्सिमम आपको देखने को मिल रहा है। उसमें देखिए कि 80, 80 की लाइन में भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं, 75 से अबव वाली लाइन में भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं, चाहे वो 75 हो, 77 हो, और 81, 82, 83, 85, 86, 90, 95, 97, 100, ये काफ़ी स्टूडेंट्स हैं। 100 वाले मैं कैंडिडेट्स, 102 वाले, 105 वाले तो मैं जेन्युइन मानता हूँ, लेकिन जो यहाँ पे बता रखा है कि 150 आए हैं, काफ़ी सारे ऐसे होते हैं जो कि मज़े लेने के लिए सर्वे में एंट्री करते हैं। ये मैंने आपको पहले कहा था कि जो भी आप डेटा एंटर करेंगे, चाहे आप वो डेढ़ सौ में डेढ़ सौ बता दो, चाहे आप डेढ़ सौ में दो सौ बता दो, जितने मर्जी बता दो वो आपके सामने पेश किया जाएगा। तो ये आप 150 वाले या तो ये बहुत ज़्यादा धुरंधर है जो कि 300 में 300 स्कोर कर रहे हैं, या ये फेक एंट्रीज हैं, ये आप आप लोगों को देखना होगा। इसमें मैक्सिमम जो आपका स्कोर देख पा रहे हैं एमबीसी में विकास कुमार विकास कुमार का है या कृष्ण कुमार गुर्जर का है जो 102 105 लग रहा है। ये थोड़े जेन्युइन कैंडिडेट्स लगते हैं कि इतने आते हैं, इतने बनते हैं। अब आगे बात करते हैं कि ओबीसी कैटेगरी, ओबीसी कैटेगरी जो एचआई में है उसके मैक्सिमम नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हैं 494। 494 कैंडिडेट्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। मिनिमम स्कोर करें तो मिनिमम स्कोर यहाँ पे 97 होगा, इन्होंने 0.97 लिख दिया। 41 मिनिमम है, 49, 50 में काफ़ी कैंडिडेट्स हैं और 60 के कैंडिडेट्स भी काफ़ी हैं, 61 भी काफ़ी कैंडिडेट्स हैं, 65, 66, 68, 69, 70। आप ये सारा स्कोर देख पा रहे हैं। 70 की सीरीज़ में आपको 70 टू 80 मैक्सिमम कैंडिडेट्स आपको देखने को मिल रहे हैं यहाँ पे। ऐसा नहीं है कि 80 पे आके रुक गए, आपके जो कैंडिडेट्स हैं वो 82, 83, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 90 के दो तीन पेज आप देख रहे हैं कि हर एक पेज, हर एक नंबर पे एक एक दो दो पेज भर रहे हैं। 95, 95, 97, 100, 103, 104, इन सभी के नाम नाम नहीं मैं ले सकता, इतने ज़्यादा नंबर है इनके। 135, 148, 140, ये सारे कैंडिडेट्स आपने को आपको देखने को मिल रहे हैं। जो मैक्सिमम यहाँ पे भी डेटा बता रखा है 150 बता रखा है, जो कि अपने आप को आरजू बताते हैं और हनुमानगढ़ से हैं। अब इनका डाउट या तो 75 क्वेश्चन इनके सही हैं या ये वो कैंडिडेट हैं जो कि फेक एंट्री करी है। 150 आउट ऑफ 150 क्वेश्चंस तो पॉसिबल नहीं है, मैं नहीं मानता कि यहाँ पे आए होंगे। तो हो सकता है कि इन्होंने 75 के हिसाब से 150 स्कोर लिखा हो, तो ये सारी चीज़ें देखने वाली होंगी। उसके बाद अगर बात करते हैं अपने पीडब्ल्यू कैटेगरी की, तो पीडब्ल्यू कैटेगरी में दो ही लोग हैं जिन्होंने इस सर्वे को एंटर किया है। एक तो भरत हैं, एक दूसरे मोनू कुमार सैनी हैं, जिन्होंने अपना स्कोर सिक्सटी और सेवेंटी बताया है। उसके बाद बात करें एससी कैटेगरी के, तो 67 इसके कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने पार्टिसिपेट किया है। 67 में अगर मिनिमम स्कोर देखें तो गुरुनाथ भीमराव, इनका एक ही स्कोर इन्होंने बताया है। उसके बाद नरेंद्र, इन्होंने अपना स्कोर 48 बताया है। बात करते हैं सिकंदर, इन्होंने अपना स्कोर 62 बताया है। और मैक्सिमम स्कोर अगर एससी कैटेगरी का देखा जाए तो मैक्सिमम स्कोर इनका है 150 बता रहे हैं ये, 146, 105, 120, ये सारा स्कोर अपने को देखने को मिल रहा है। ये एच आई कैटेगरी में एससी कैंडिडेट्स थी। एससी के बाद एसटी की बात करते हैं। एसटी के टोटल 50 अभ्यर्थी हैं जिन्होंने इस रीट के मेन में अपना आवेदन किया था और अपना योगदान इस सर्वे में दिया है। मिनिमम स्कोर जो है वो 44 है। मैक्सिमम अगर स्कोर की बात करें, मैक्सिमम अगर स्कोर की बात करें एसटी कैटेगरी का तो 130 स्कोर इन्होंने लिख रखा है कि 130 क्वेश्चन इनके सही हुए हैं। तो दोस्तों ये एचआई के टोटल 875 कैंडिडेट्स थे जिन्होंने अपना स्कोर यहाँ पे लिखा है। आप इसकी पीडीएफ देख पाएंगे, तसल्ली से आप चेक कर लेना कि किस कैंडिडेट के कितने आ, कितने नंबर आए हैं, वो कहाँ से है। उसके बाद अपने बात करते हैं आईडी या एमआर की। आईडी या एमआर की मैं अगर आपको बात बताऊं तो आईडी और एमआर, आईडी या एमआर इसके टोटल 1089 कैंडिडेट्स ने एंट्री की है। देखो एचआई के 875 और 1090 के आसपास अगर मान के चलें तो आईडी के है। आईडी का वैसा भी कंपटीशन ज़्यादा है, काफ़ी कैंडिडेट्स हैं आईडी के, ठीक है। और अगर मैं बात करूं टोटल 2342 एंट्रीज हुई हैं, जो कि लगभग 10% नहीं, 10% नहीं बोलूँगा मैं, लगभग 20% के आसपास है। 19 पॉइंट कुछ परसेंटेज है टोटल एप्लीकेंट्स का, जो कि लेवल वन में विशेष शिक्षा की परीक्षा में बैठे हैं, जिन्होंने फॉर्म फिल किया है। तो इस पीडीएफ के बिहाफ पे मैं आपको कट ऑफ बता दूं वो पॉसिबल नहीं है। तो आप ये मत सोचिएगा कि मैं इस वीडियो में आपको कट ऑफ बताऊंगा, कट ऑफ नहीं बताने वाला। मैं आपके सामने सिर्फ स्कोर लेके आया हूं कि किस कैंडिडेट का कितना स्कोर आया है, वो आप देखिए। आप अपनी आ, आप अपनी सोच से अपने विचार विमर्श करके अपने साथियों के साथ आप एक कट ऑफ पर पहुंच सकते हैं। लेकिन आप मेरे से उम्मीद रखें कि मैं आपको बताऊंगा कि इस कैटेगरी की ये कट ऑफ जाएगी तो वो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि मेरे पास डेटा बहुत कम आया है, सिर्फ 20% डेटा आया है, रेस्ट 80% बाकी है। स्कोर 20% में भी बहुत ज़्यादा आया है बच्चों का, तो कट ऑफ पे मैं नहीं पहुंच पाऊँगा। आगे बात करते हैं आईडी कैटेगरी की। आईडी के टोटल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 140 कैंडिडेट्स हैं। मिनिमम स्कोर बात करें, इनका मिनिमम स्कोर है 40 और जो मैक्सिमम स्कोर है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का, मैक्सिमम अगर स्कोर देखें तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के 148 कैंडिडेट्स में जो मैक्सिमम आपका स्कोर आपने को देखने को मिलेगा। देखो सीरीज़ में 90 में भी है, 100 में भी है ये, ठीक है। मैक्सिमम इनका स्कोर जो देखने को मिल रहा है वो 140, 139, ये स्कोर मैक्सिमम आपने देखने को मिल रहा है। जैसे इसमें 108 भी हैं, 109 भी हैं, 103 भी हैं, 100, 90, 95, काफ़ी अच्छा अच्छा स्कोर यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है।
इसके बाद अपने बात करते हैं जनरल कैटेगरी की। जनरल कैटेगरी की जो आईडी कैटेगरी है, आईडी के जनरल के अगर कैंडिडेट्स की बात करें तो 79 है। एक चीज़ आपको और देखने को मिलेगी कि अब जनरल में कैंडिडेट्स की संख्या कम है और ईडब्ल्यूएस में कैंडिडेट्स की संख्या ज़्यादा है। ये फ़र्क पड़ता है रिजर्वेशन का। जनरल कैटेगरी में काफ़ी कम स्टूडेंट्स हैं अब इस सर्वे में। तो बात करते हैं जनरल में मिनिमम जो स्कोर है वो 40 है, पवन शर्मा का, देवेंद्र कुमार का 50 है। उसके बाद अगर जनरल कैटेगरी में मैक्सिमम जो ज़्यादा स्कोर है वो देखो 90 से ऊपर भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं और मैक्सिमम ये 150 वाला भाई है, पता नहीं ये मिस्टेक है इसकी या कैसे है। 109 108 मान सकते हैं अपने, 150 वाला फेक हो सकता है या इसकी मिस्टेक होगी। उसके बाद बात करते हैं एमबीसी, एमआर में आईडी में एमबीसी की संख्या 111 है, काफ़ी स्टूडेंट्स हैं एमबीसी में। निमिष देवी, राकेश गुर्जर, धर्मेंद्र सिंह, ये सारे कैंडिडेट्स हैं। 40, 60, 63, 64 ये मिनिमम स्कोर है इनका। और आगे अपने देखते हैं कि मैक्सिमम स्कोर एमबीसी कैटेगरी में कितना है। देखो 80 की 80, देखो अगर बात करें 80 से अबव काफ़ी है, 81, 82, 83, 85, 86, 88, 90 की सीरीज़ में 92, 95, 98, 99, 110, 125। देखो आईडी में कंपटीशन ज़्यादा रहेगा, ठीक है, और सीटें अच्छी आई हैं लेकिन यहाँ पे स्कोर भी बच्चों का काफ़ी अच्छा है। और आगे बात करते हैं ओबीसी कैटेगरी की। ओबीसी कैटेगरी में मैक्सिमम एंट्रीज हैं इस आईडी के सर्वे में, जो कि पाँच लोगों ने दर्ज की हैं। पाँच सौ तिरसठ ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं आईडी के। इनमें से अगर मिनिमम स्कोर की बात करें, मिनिमम स्कोर ओबीसी कैंडिडेट का 34 है। 10 मिनिमम स्कोर बता रखा है स्नेहा जी, स्नेहा एस गंगन ने, ठीक है। उसके बाद 34, फिर 40, फिर 45। और अगर मैक्सिमम देखें तो 60 से अबव भी है, 65 से अबव काफ़ी कैंडिडेट्स हैं, 70 से अबव काफ़ी कैंडिडेट्स आपको देखने को मिल रहे हैं। 70 की सीरीज़ में 71, 73, 75 की सीरीज़ में, 75 में देखो काफ़ी कैंडिडेट्स हैं जो कि 75 जिन्होंने स्कोर किया है। 75, उसके बाद 77, 78, 79, 80, 80 में काफ़ी सारे आपको पेजेस भरे दिखने को मिलेंगे। 81 स्कोर आया है, 82 स्कोर आया है, 83, एक एक नंबर पे आपको 20-20 कैंडिडेट्स देखने को मिल रहे हैं, तो काफ़ी तगड़ा कंपटीशन आपको देखने को मिलेगा। 85, ठीक है, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 98, 99, 100, 101, 2, 3, 4, 5, 7। उसके बाद जंप हुआ 120 पे, 135 पे, 137 पे, 140, 145, ठीक है। उसके बाद 146 और 150 में भी काफ़ी कैंडिडेट्स यहाँ पे देखने को मिले हैं। 150 वाले कैंडिडेट्स मैं समझता हूँ वो कैंडिडेट्स हैं जिनका 75 स्कोर आया है और उन्होंने अपना आंसर ऐसा कर दिया। तो ये सारी चीज़ें वेरी करेंगे क्योंकि काफ़ी सारे लोगों ने अपने क्वेश्चन एंटर किए, काफ़ी सारों ने अपने लाइक स्कोर एंटर किया, तो ये सारी चीज़ें ऊपर नीचे हो जाएंगी। इसलिए एक प्रॉपर कट ऑफ मैं नहीं बता पाऊँगा, बारी बारी आपको बोल रहा हूँ। आप लोग स्कोर देख सकते हैं इस पीडीएफ के ज़रिए। इस पीडीएफ को आप हमारे टेलीग्राम के ग्रुप, आप हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कर पाएंगे, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद अगर बात करते हैं PW candidates, PW candidates total 13 candidates हैं जो आईडी में पीडब्ल्यूडी हैं। कुलदीप का स्कोर 56 है और सूर्य का स्कोर, स्कोर 132 है जो यहाँ देखने को मिल रहा है। एससी की बात करें तो 125 कैंडिडेट्स एमआर में एससी के हैं। 125 काफ़ी बड़ा नंबर है। इसमें जो मिनिमम स्कोर है मनसुख करवा का 45 है और जो मैक्सिमम स्कोर अगर बात करें, ज़्यादा स्कोर बात करें 70 की सीरीज में 78, 80, 85, 87, 90, 91, 150 तक पहुंचा है, 104 से शुरू होके। तो दोस्तों ये सारा स्कोर है एससी का। एसटी की बात करते हैं, अभिषेक मीना के मिनिमम 40 हैं, एसटी के टोटल कैंडिडेट्स 50 हैं। स्कोर 40, 50, 60 और इसका जो मैक्सिमम स्कोर अगर पहुँचे, मैक्सिमम स्कोर अगर एसटी कैटेगरी का देखें तो 146 यहाँ पे बता रखा है। उससे पहले 100, 104, 119 और 136 भी बताया गया है। तो ये सारे कैंडिडेट्स हैं जो आईडी या एमआर के थे। टोटल जो कैंडिडेट थे 1089 थे। इसके बाद अगर बात करें हम एमडी, एमडी कैटेगरी की, एमडी कैटेगरी के टोटल जो कैंडिडेट्स हैं वो 3 ही हैं। एक का स्कोर 95, दूसरे का 82, थर्ड का 85। उसके बाद आ, हम बात करेंगे वीआई की। वीआई ऐसी है जिसकी वैकेंसी जब आती है तो लिखा जाता है विज्ञप्ति में H I V I M R. तो बात वीआई की कर लेते हैं। वीआई के कितने कैंडिडेट्स के क्या-क्या स्कोर रहे हैं उन सभी पे चर्चा हो जाए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। उसके बाद अदर कैटेगरी में जाएंगे। वीआई की अगर बात करें, ईडब्ल्यूएस के टोटल 29 एप्लीकेंट हैं, जिसमें मिनिमम स्कोर जय का है 68 और मैक्सिमम स्कोर अगर बात करें वीआई का, वो भी अभी आपके सामने आ जाएगा। मैक्सिमम स्कोर वीआई कैटेगरी में वीआई कैटेगरी में मैक्सिमम स्कोर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 146 बता रखा है मंजू कंवर ने। अब इनका कंफ्यूजन ये रहेगा कि 146 नंबर या क्वेश्चंस। 120 है शिवी शर्मा के, स्वरूप राठौर के 134 है। उसके बाद जनरल कैटेगरी की बात करें तो टोटल 23 एप्लीकेंट ही हैं, जिनमें 15 मिनिमम स्कोर बताया गया है और मैक्सिमम स्कोर इनका बताया गया है 130, 115। और उसके बाद बात करते हैं एमबीसी कैटेगरी की। एमबीसी कैटेगरी 65 मिनिमम स्कोर है और एमबीसी कैटेगरी में टोटल 12 ही कैंडिडेट्स हैं। टोटल 12 कैंडिडेट्स एमबीसी कैटेगरी के, जिसका स्कोर आपको देखने को मिल रहा होगा। जो इसका स्कोर है एमबीसी कैटेगरी का वो अभी आपके सामने आ जाएगा। एमबीसी कैटेगरी का मैक्सिमम स्कोर 97 है, जो कि जितेंद्र कुमार झुंझुनू से अपने आप को बताते हैं। ओबीसी कैटेगरी के टोटल 179 एप्लीकेंट हैं। मिनिमम स्कोर इमदाद का है 58 और मैक्सिमम स्कोर अपने पहुंचते हैं ओबीसी कैटेगरी के। तो मैक्सिमम स्कोर ओबीसी कैटेगरी का आप देख पा रहे हैं 150 बता रखा है, 140, 132, 130, 119। उसके बाद एससी के मिनिमम स्कोर 42 और एससी का मैक्सिमम स्कोर अगर आप देख पाएँ तो इसका मैक्सिमम स्कोर वही 93, 90, 84, 140, 150। तो दोस्तों इस तरीके से काफ़ी लोगों ने इसमें देखने को मिल रहा है कि झूठ बोला, 150 स्कोर नहीं आया। ये आप सभी जानते हैं जो कंपटीशन फाइट कर चुके हैं, जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था कि 150 इतने इतने स्टूडेंट्स का आ जाए, वो पॉसिबल नहीं है कि 150 आप क्वेश्चन सही कर दो। 150 out of 150, it's not possible for this number of candidates, these number of candidates. Okay, तो आगे बात करते हैं अदर कैटेगरी। अदर कैटेगरी में भी ए, मैंने जितनी कैटेगरीज एंटर करी उसके अलावा भी लोगों ने एंट्री करी है, वो अदर में है। इसमें आई थिंक एलडी आ जाएगी या जो भी रेस्ट बची हुई हैं, लेकिन इस नाम से कोई पोस्ट आती नहीं, पता नहीं इनका क्या होगा। तो दोस्तों मेन मकसद इस वीडियो बनाने का यही था कि आपके सामने पूरा डेटा, पूरा आंकड़ा दिया जाए कि किस कैंडिडेट के कितने नंबर हैं, वो कौन सी कैटेगरी से है। आपको पुनः बताना चाहूँगा कि अगर आप इस पीडीएफ को लेना चाहते हैं तो आप हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिएगा, आप हमारी वेबसाइट पे विजिट कर लीजिएगा। इन दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो बस इतना ही। Thanks for watching the video, have a great day.